Okay so hey guys, welcome back to my YouTube channel technical Shailendra. दोस्तों फाइनली आप लोगों को प्यार और सपोर्ट की वजह से हमारा यूट्यूब से फर्स्ट पेमेंट आ चुका है। तो आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ हमारे यूट्यूब से फर्स्ट पेमेंट आने में कितना टाइम लग गया और कितना पेमेंट आया है और इस बीच में हमें क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ा। यदि आप लोग एक नए यूट्यूबर हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, या फिर भविष्य में आप लोग यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों मैंने दो साल पहले यूट्यूब चैनल क्रिएट किया था, सबसे पहले लेटेस्ट ट्रिक्स के नाम से, जिस पे मैंने सौ वीडियो के आसपास अपलोड कर दिया था। वो चैनल काफ़ी तेज़ी से ग्रो करना भी स्टार्ट कर दिया था। लेकिन उस चैनल पे तीन कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक आने की वजह से वो चैनल टर्मिनेट हो जाता है, क्योंकि उस टाइम हमें पता नहीं था कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक क्या होता है, कॉपीराइट स्ट्राइक क्या होता है, कॉपीराइट क्लेम क्या होता है, इस तरह के बारे में हमें कुछ भी नॉलेज नहीं था। इस जब हमारा चैनल टर्मिनेट हुआ था तो मैंने एक डेढ़ महीना के आसपास फिर से वीडियो बनाना बंद कर दिया था, यानी कि न्यू चैनल मैंने क्रिएट किया ही नहीं। फिर से मैंने सोचा एक बार फिर से एक चैनल क्रिएट करके देखता हूँ, तो फिर से मैंने एक चैनल क्रिएट किया Technical Shailendra. फिर इस चैनल पे मैंने रेलवे से रिलेटेड वीडियो अपलोड करना चालू किया। तो यहाँ पे भी मैं इस चैनल पे सौ से डेढ़ सौ वीडियो अपलोड कर दिया था। तो ये चैनल ग्रो नहीं कर रहा था, यानी कि लाइक्स रेंज व्यूज भी नहीं बढ़ रहा था। मैं डीमोटिवेट होता जा रहा था और सोच रहा था वीडियो अपलोड करूँ या फिर नहीं करूँ। काफ़ी सारे प्रॉब्लम देखना पड़ रहा था क्योंकि मेहनत करके वीडियो अपलोड कर रहे थे और व्यूज नहीं आ रहा था। तो उस समय की बात था जब टिकटॉक काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा था और उस वीडियो पे टिकटॉक पे काफ़ी ज़्यादा फॉलोवर्स यानी व्यूज भी आ रहे थे काफ़ी लोगों को। तो मैंने सोचा टिकटॉक ट्यूटोरियल देना स्टार्ट करता हूँ। तो फिर से मैंने रेलवे के रिलेटेड वीडियो न बनाकर टिकटॉक ट्यूटोरियल बनाना स्टार्ट किया और जैसे ही कुछ वीडियो मैंने अपलोड किया तो कुछ वीडियो हमारा यहाँ पे वायरल होना स्टार्ट हो गया था। उसी बीच में लॉकडाउन लग गया था पिछले साल। जब लॉकडाउन लग गया तो हमारे पास दो से तीन महीना टाइम मिल गया। तो उस बीच में मैंने टिकटॉक ट्यूटोरियल पे काफ़ी तेज़ी से वीडियो अपलोड करना चालू किया, यानी कि एक दिन में तीन चार चार पाँच पाँच वीडियो मैं ट्यूटोरियल अपलोड करता था। तो उस बीच में हमारा चैनल जो था ग्रो करना स्टार्ट कर दिया था। तो दो महीने में मैंने यहाँ पे वॉच टाइम भी कंप्लीट कर दिया था और हज़ार सब्सक्राइबर जो कंप्लीट करना होता है वो भी मैंने पूरी तरह से कर लिया। और लॉकडाउन में ही मैंने लॉकडाउन में चैनल को मैंने मोनिटाइजेशन के लिए अप्लाई कर दिया था, क्योंकि उस टाइम मेरा वॉच टाइम भी और सब्सक्राइबर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। क्योंकि मोनिटाइजेशन ऑन करने के लिए कम से कम चार हज़ार घंटा वॉच टाइम और हज़ार सब्सक्राइबर ज़रूरी होता है। मैंने अप्लाई किया था तो वहाँ पे हमें सात से दस दिन के आसपास में चैनल हमारा मोनिटाइज हो गया था। उसके बाद मैंने फिर से टिकटॉक वीडियो अपलोड करना चालू कर दिया, क्योंकि हमें गूगल एडसेंस पिन वेरिफिकेशन करने के लिए हमें कम से कम गूगल एडसेंस में दस डॉलर कंप्लीट करना होता है। तो यहाँ पर हमें दस डॉलर कंप्लीट करने के लिए भी तीन से चार महीने लग गए, क्योंकि जैसे ही तीन से चार डॉलर होता था और गूगल एडसेंस में अपडेट होने का टाइम आता था तो वहाँ पे हमारा यूट्यूब पेमेंट काट लेता था। इस तरह से हमें तीन से चार महीने काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आया।
इसके बाद अचानक से आप लोगों को पता होगा टिकटॉक इंडिया में बैन हो गया। बैन होने के बाद हमें ये नहीं पता चल रहा था हम किस टॉपिक पे वीडियो बनाएं, क्योंकि काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ रहा था टॉपिक फाइंड करने में भी। इसके बाद मैंने छः से सात महीने फिर से वीडियो बनाना पूरी तरह से बंद कर दिया। कभी बीच बीच में महीने में दो वीडियो तीन वीडियो अपलोड करता था, इसके बाद अपलोड नहीं करता था, क्योंकि मैं सोच रहा था टिकटॉक वापस आएगा वापस आएगा, ये सोचता रह गया। लेकिन फाइनली टिकटॉक वापस नहीं आया। तो इसके बाद मेरा चैनल मोनिटाइज हो गया था। मैंने सोचा चलो कुछ ना कुछ तो अपलोड करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने काफ़ी मेहनत कर चुका था और काफ़ी वीडियो भी अपलोड कर चुका था चैनल पे, और चैनल मोनिटाइज हो गया था। तो फिर से मैंने सोचा चलो यहाँ पे रेलवे का ही वीडियो अपलोड करता हूँ। तो फिर से मैंने यहाँ पे रेलवे रिलेटेड वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर दिया। तो फिर से धीरे धीरे चैनल हमारा ग्रो हो गया, ग्रो होना स्टार्ट हो गया। इसके बाद हमारे एडसेंस में दस डॉलर कंप्लीट हुआ। इसके बाद मैंने हमने एडसेंस पिन के लिए अप्लाई किया, देश पे बीस से पच्चीस दिन में एडसेंस पिन भी आ गया। इसके बाद फिर से बात किया जाए तो दो हज़ार इक्कीस में फिर से लॉकडाउन लग गया था। तो लॉकडाउन लगने के बाद जैसे ही आपको पता होगा काफ़ी लोग घर पे बैठे पड़े थे, क्योंकि काम तो कोई कर नहीं रहे थे। तो इसी बीच में मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया। इस बीच में मैंने एक दिन में तीन चार चार वीडियो अपलोड किया। तो इस बीच में हमारा चैनल काफ़ी तेज़ी से ग्रो किया। और इस बीच में यानी कि पिछले महीने की बात किया जाए तो उसमें हमें एक महीने में अस्सी से नब्बे डॉलर हो चुका था कंप्लीट, और दस पंद्रह डॉलर पहले भी था। तो कुछ कुल मिलाकर इस पिछले महीने हमारा गूगल एडसेंस में एक सौ दस डॉलर कंप्लीट हो गया और अपडेट भी कर दिया गया। इसके बाद यहाँ पे बात किया अगर पेमेंट की बात किया जाए तो इसके बाद मैंने यहाँ पे बैंक अकाउंट एडसेंस में ऐड करना होता है। तो मैंने यहाँ पे एक सौ दस डॉलर कंप्लीट हो गया था, तो मैंने वहाँ पे बैंक अकाउंट ऐड किया। तो इसके बाद हमें बाईस तारीख के डेट में एक मेल आता है गूगल एडसेंस की तरफ से और बताया जाता है कि आपका पेमेंट जो है अपडेट कर दिया गया। और तो फाइनली हमारा तेईस तारीख के डेट में हमारे अकाउंट में इक्यासी सौ बीस रुपये क्रेडिट कर दिया गया था, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो लाइव प्रूफ में आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि हमारा गूगल एडसेंस में एक सौ दस डॉलर के आसपास अपडेट किया गया था। तो उसी के आसपास इक्यासी सौ बीस रुपये के आसपास हमारे अकाउंट में क्रेडिट किया गया। और इसके बाद जो बात किया जाए कुछ चालीस रुपये और एक पैंतालीस रुपये के आसपास जो बैंक के चार्जेस थे, क्योंकि जो आउट ऑफ कंट्री से पेमेंट आना था तो उसका चार्जेस कट गया। तो इस तरह से हमारे अकाउंट में यूट्यूब से फर्स्ट पेमेंट आ चुका है। तो बस आज के वीडियो बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।